यहां साम को बहुत सारे लोग घूमने के लिए आते हैं इसमें लेडिज हैं बच्चे हैं और जेन से भी हैं सभी लोग साम को अपना समय यहां पर निकालते हैं और सभी से मुलाकात होती है साम का बहुत अच्छा मौसम है ठंडी हवा चल ली है यहां की एरिया इतनी बड़ी है कि यहां पर बहुत सारे लोग इखटे गूम सकते हैं सुर्य भगवान के अस्तवने का टायम हो रहा है दगवग साम के साड़े पांच बच चुके हैं और चारों का नजारा देखिए पानी का टेंक तो भी यहां पाया हुआ है और पेड़ों की हर्याली चारों तरफ सिफ पेड़ों से हवा काफी अच्छी आई है सुन्दर मनोहर दृष्य यहां का है चारों और तीन रोड बनी हुई है बीच में फ्लैटों के लिए जमीन रोकी चोड़ी है और आगे पे मकान बने हुए है बच्चे भी स्कूल से आके यहां पे आए हुए है भूमने के लिए हमारे साथ वाले भी हमारे साथ चल ले हैं और यहां बच्चों के लिए पार्क है पार्क में भी बच्चे खेल रहे हैं उनकी दादियां बच्चों की दादी नानी फी यहां पर बैठे हुए हैं और वो एकांत में रोट से हटकर यहां पर गाड़ी का कोई घंजट नहीं है जिससे चलने में घूमने में सुईधा है यह देखे यह यह पार्क का नजारा देखे यहां पर पूरे फ्लैट बन रहे हैं इसके अंदर बहुत सारे लोग भूमने के लिए निकले हुए हैं और जिनको पसंद आएंगे तो फ्लैट के लिए भी यहां पर बात्चित करते रहते हैं चार और मकान बने हुए हैं और नजारे देखे चार और के खेतों में दूब वली घास हुई है और फूलों का अपना अलग आनंद है साम को सारी सड़क देरे देरे करके भर जाती है हम फिर आपको आगे का नजारा दिखाएंगे अभी हम इस ब्लॉक में इतना ही दिखाते हैं आगे का हम फिर दिखाते हैं